हेलो दोस्तों, नमस्कार। Devyam IAS टीम की तरफ से आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Akash Srivastava. तारीख है आज 23 नवंबर 2022 और हम बात कर रहे हैं the Hindu के डेली एडिटोरियल एनालिसिस को आसान भाषा में समझने की। इसका फ्री pdf और दूसरे वैलिडेटेड मटेरियल आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आगे बढ़ने से पहले चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे क्वालिटी कंटेंट हम आप तक लाते रहें। आज के सेशन में the Hindu के दो इंपॉर्टेंट एडिटोरियल आर्टिकल पर बात करेंगे। पहला आर्टिकल रहेगा स्ट्रेटजी टू सेव और दूसरे एडिटोरियल आर्टिकल में बात होगी the India poll in international politics. One by one दोनों ही एडिटोरियल आर्टिकल के क्रक्स को आसान भाषा में समझने का प्रयास करेंगे। जो भी हिंदी अनुवाद हुआ है उसके लिए गूगल ट्रांसलेशन का इस्तेमाल हुआ है। ऐसे में शब्दार्थ और भावार्थ की भिन्नता को कमेंट बॉक्स में जरूर इंगित कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को। पहला एडिटोरियल है स्ट्रेटजी टू सेव, बचाने की रणनीति। The national suicide prevention strategy must percolate to every district. राष्ट्रीय आत्महत्या रोकथाम रणनीति को हर जिले में लागू किया जाना चाहिए। आर्टिकल में बात हो रही है सुसाइड अथवा आत्महत्या की, और इसी से निपटने के लिए भारत में अभी राष्ट्रीय आत्महत्या रोकथाम रणनीति बनाई जा रही है। तो बेसिकली सब कुछ इस आर्टिकल में डिस्कस किया जाएगा। किसी भी समस्या से अगर निपटना है तो सबसे पहला कदम होता है कि उस समस्या की गंभीरता को समझना। समस्या वास्तव में कितनी बड़ी समस्या है इसको समझ लेना सबसे पहला कदम होगा जब हम उस समस्या के समाधान की तरफ आगे बढ़ेंगे। और इसी दिशा में मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ और एंड फैमिली वेलफेयर द्वारा अभी recently national suicide prevention strategy को पब्लिश किया गया, राष्ट्रीय आत्महत्या रोकथाम रणनीति को। और अब आगे ये भी बात कही जा रही है कि जिस तरीके से देश में लगातार आत्महत्या की दर बढ़ती जा रही है, ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो गया था कि इस दिशा में सरकार द्वारा कुछ स्ट्रेटजी लाई जाए। और बात कही जाए अगर नेशनल suicide prevention स्ट्रेटजी की, तो इसका पहला लक्ष्य है कि ट्वेंटी थर्टी, दो हज़ार तीस तक जो सुसाइड आत्महत्या के द्वारा जो मृत्यु दर है, मॉर्टेलिटी रेट है, उसमें 10% की कमी लाना। दुनिया भर में अगर बात कही जाए तो सुसाइड दूसरा सबसे बड़ा कारक है मृत्यु का, विशेष तौर पे यंग पॉपुलेशन 15 से 29 साल के लोगों की। और जब बात आएगी यंग फीमेल की 15 से 19 साल की, तब भी दुनिया भर में सुसाइड द्वारा ही सबसे ज़्यादा मृत्यु दूसरे नंबर पर नजर आती है और ये डब्ल्यू एच ओ द्वारा अनुमानित आंकड़े हैं। भारत की बात कही जाए तो भारत में प्रतिवर्ष एक लाख से ज़्यादा लोग आत्महत्या द्वारा अपने जीवन का अंत कर लेते हैं। पिछले तीन सालों का ही अगर आंकड़ा निकाला जाए तो सुसाइड जो आत्महत्या की दर है वो बढ़ती हुई नजर आ रही है। एक लाख की जनसंख्या पे जो पहले दस दशमलव दो हुआ करती थी, अभी ग्यारह दशमलव तीन पहुंच चुकी है। एनसीआरबी के आंकड़ों की अगर national crime report record bureau की बात कही जाए तो महाराष्ट्र, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल, कर्नाटका, इन राज्यों में आत्महत्या की दर काफ़ी ज़्यादा है। कारणों की अगर बात कही जाए तो ज़्यादातर मृत्यु जब आत्महत्या द्वारा होती है तो उनके पीछे के कारक के तौर पे पारिवारिक समस्याएं, बीमारी, वैवाहिक तनाव, प्यार में तनाव, कंगाली, मादक तत्वों का सेवन अथवा अतिनिर्भरता नजर आती है। दस प्रतिशत आत्महत्या के कारकों का अभी पता नहीं लगा पाया गया है। और सबसे इम्पोर्टेंट जो एस्पेक्ट है कि ज़्यादातर जो इनमें से आत्महत्या है उनको रोका जा सकता है अगर समय रहते इंटरवीन किया जा सके। और अब आगे बात कही जा रही है कि जिस तरीके से जो रणनीति लाई जा रही है वो डब्ल्यू एच ओ द्वारा जो साउथ ईस्ट एशियन रीजन के लिए स्ट्रेटजी बनाई गई उससे इंस्पायर्ड है। और आत्महत्या को यदि रोकना है तो इसमें मल्टीपल जो सेक्टर्स हैं सभी की सहभागिता ज़रूरी हो जाएगी। और सबसे ज़्यादा अगर बात कही जाए तो जो सर्विलांस मैकेनिज्म है इसको मजबूत बनाना होगा। अगले तीन साल में ऐसा लक्ष्य रखा गया इन सबके साथ में जो मनोवैज्ञानिक सलाहकार होते हैं, साइकेट्रिक आउटपेशेंट, इस डिपार्टमेंट को देश के हर जिले में इसकी पहुंच व्यापक और सुलभ बनानी होगी। ये लक्ष्य रखा गया है कि ऐसा पाँच साल के भीतर कर लेना होगा। और साथ ही साथ में अगले आठ वर्षों में जो शैक्षणिक संस्थान है वहाँ के करिकुलम में मेंटल हेल्थ इस सिलेबस को जोड़ा जाएगा। निश्चित तौर पर जब बच्चा जागरूक होगा और तब ऐसी समस्याओं से बचा जा सकेगा। और आगे भी ये भी बात कही जा रही है कि जिस तरीके से आसानी से चाहे वो कीटनाशक तक लोगों की पहुंच हो, दूसरे मादक तत्वों तक लोगों की पहुंच हो, इस पर भी लगाम लगाने की ज़रूरत नज़र आएगी। और अब निश्चित तौर पर भारत की बात करें तो यहाँ पर फेडरल, भारत हमारा फेडरल कंट्री है, संघात्मक हमारा ढांचा है, संघात्मक, और ऐसे में कोई भी स्ट्रेटजी तब तक पूरी तरीके से कारगर साबित नहीं हो पाएगी जब तक जो केंद्र है और जो राज्य है दोनों ही मिलकर इस दिशा में कार्य न करें। और ऐसा उम्मीद है कि अगर प्रभावशाली तरीके से केंद्र राज्य मिलकर इस दिशा में काम करेंगे तो आने वाले समय में मृत्यु दर जो आत्महत्या के माध्यम से देखने को मिलती है उसमें कमी नजर आ सकती है। अगले एडिटोरियल आर्टिकल में बात होगी the India pole in international politics. अक्सर भारत में पूछा भी जाता है और विशेष तौर की बात कही जाए तो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में भारत का ध्रुव, भारत से अक्सर पूछा जाता है कि भारत किसकी तरफ है। और ये सवाल जब से यूक्रेन रशिया का विवाद हुआ है, रशिया और यूएस का तनाव चल रहा है, तब से ये प्रश्न ज़्यादा पूछा जाता है कि भारत किस तरफ है, भारत रशिया की साइड है अथवा भारत यूएस या जो दूसरे पश्चिम जो मुल्क हैं उनके साइड है इस युद्ध में। और इसका जवाब जब भी पूछा गया है हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर जयशंकर साहब जी द्वारा बहुत बेहतर तरीके से इसका जवाब भी दिया गया है कि भारत शांति की तरफ है और अगर साइड ही चुनना होगा आइदर दिस वे और दैट वे, तो ये होगा कि it would be India's way और भारत अपने तरीके से आगे बढ़ेगा। और स्पेशली जब आज के समय में जो ग्रेट पावर्स हैं वो भारत का सपोर्ट चाहती हैं, क्योंकि भारत का कद आज के समय में अंतर्राष्ट्रीय राजनीतिक मंच पे बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। भारत जिस साइड को चुनेगा निश्चित तौर पर उसका पलड़ा स्वतः ही काफ़ी भारी नज़र आ जाएगा। और भारत लेकिन कोई भी जब साइड नहीं चुनता है तो ऐसे में भारत को अड़ियल भी माना जाता है। लेकिन अब बात इसमें है कि ये अड़ियलपना नहीं है, बल्कि भारत की एक गहन राजनीतिक चिंतन इसमें नजर आती है कि जब भी बात आएगी अंतर्राष्ट्रीय तंत्र की तो भारत किसी साइड का पुछलग्गू नहीं बनेगा, बल्कि भारत इस बात से हमेशा मना करता आया है कि भारत कोई भी साइड नहीं आएगी, क्योंकि भारत खुद को एक विशिष्ट साइड के रूप में देखता है। और उस खुद के साइड की या भारत के अपने खुद के ध्रुव की जब बात कही जाए तो वो भारतीय जो इंटरेस्ट है उसके आधार पर तय होगा, न कि दुनिया के जो ऑलरेडी जो ध्रुव बने हुए हैं उनके इंटरेस्ट किस तरफ है, भारत उसको फॉलो नहीं करने वाला। और अब बात कही जा रही है भारत खुद में एक ध्रुव की बात कही जाए तो जिस तरीके से अभी एक तरफ भारत जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी भारत के पास है, दूसरी तरफ वहीं एस सी ओ भी भारत ऑर्गेनाइज करेगा। ये दोनों ही इम्पोर्टेंट आज के समय में काफ़ी ज़्यादा इंस्टीट्यूशन की तरफ ये नज़र आते हैं। जी ट्वेंटी की बात करें तो इसमें वेस्टर्न कंट्री इनका प्रभाव देखने को ज़्यादा मिलता है, और वहीं एस सी ओ की बात करें तो इधर चाइना और रशिया इनका प्रभाव इधर ज़्यादा देखने को मिलता है, और दोनों ही इम्पोर्टेंट इवेंट भारत होस्ट करेगा। ये खुद में ही इस बात की तरफ इशारा करता है कि भारत आज के समय में खुद में एक ध्रुव नजर आ रहा है। और बात कही जाए जिस तरीके से जब भी सरकारी वक्तव्य आता है तो वो उसमें मल्टीपोलर वर्ल्ड की बात होती है। मल्टीपोलर वर्ल्ड की बात इसलिए भी होती है क्योंकि जब मल्टीपोलर वर्ल्ड होगा तब भारत एक विशिष्ट पोल अथवा एक विशिष्ट ध्रुव के रूप में उभर कर नजर आ जाएगा। और अब आगे आर्टिकल में इस बात पर भी इशारा किया जा रहा है कि जब दक्षिण एशिया की बात कही जाए तो निश्चित तौर पर भारत, चाहे वो सभ्यता की बात हो अथवा दूसरे जिस तरीके से गुट निरपेक्षता आंदोलन की बात हो, भारत हमेशा से एक विशिष्ट विदेश नीति को लेकर आगे बढ़ा है। और अब ये भी बात कही जा रही है जिस तरीके से ऐसा निश्चित तौर पर संभव है कि जो एक यूनिक एक्सपेरिमेंट हम विदेश नीति को लेकर करते चले हैं उसमें कई सारी कमियां हो सकती हैं, लेकिन एक बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि विदेश नीति में शुरू से एक यूनिक सेंस बना हुआ है कि भारत एक यूनिक आइडेंटिटी के रूप में आगे बढ़ेगा और एक self identity, self assumed identity, स्व का बोध भारत में हमेशा शुरू से शुरू से रहा है। और इस सेल्फ आइडेंटिटी को भारत लेकर जब आगे बढ़ता है तो निश्चित तौर पर वो किसी भी एक साइड को नहीं चुनने वाला। अब कुछ जो चिंतक हैं उनका ये भी कहना होता है कि जिस तरीके से भारत गुट निरपेक्षता आंदोलन का मुखिया बन के आगे बढ़ा है, ऐसे में ये माना जा सकता है कि भारत जब अंतर्राष्ट्रीय जब राजनीति की बात आएगी तो उसमें न्यूट्रल है, लेकिन ये गलत होगा। आर्टिकल में बताया जा रहा है कि भारत की जो गुट निरपेक्षता है वो न्यूट्रलिटी पर आधारित नहीं है, बल्कि वो भारत की एबिलिटी, भारत की काबिलियत पर आधारित है कि समसामयिक परिस्थिति, स्थान, काल और भारतीय इंटरेस्ट के हिसाब से भारत अपना डिसीजन लेगा। जो समय भारत के इंटरेस्ट को सूट करेगा, भारत का डिसीजन उसके अनुरूप ही जाने वाला है।
और अब इसमें आगे बात इस तरफ कही जा रही है कि अगर भारत के ध्रुव की बात कही जाए तो इसमें आगे बात ये कही जाएगी जिस तरीके से जब भी ध्रुव की बात होती है कि किस साइड का पोल है, तो ये जब वर्ल्ड वॉर ख़त्म होता है तो उसके बाद से देखा जाता है कि दुनिया बाइपोलर हो जाती है। बाइपोलर में एक पोल बन जाता है यूएस और एक पोल बन जाता है यूएसएसआर। देश या तो यूएस की तरफ जाते हैं या तो यूएसएसआर की तरफ जाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में इसके द्वारा बैलेंस ऑफ पावर भी होता है। हालांकि भारत कभी भी खुद को किसी भी साइड से नहीं जोड़ा, भारत स्वतंत्र नीति पर हमेशा चला है। और अब आगे बात ये भी कही जा रही है कि इसमें एक अपवाद के तौर पर दिखता है 1971 जब भारत सोवियत में एक पैक्ट होता है। हालांकि इस पैक्ट से ये अंदाज़ा लगाना कि भारत सोवियत खेमे में चला गया बिल्कुल ही गलत होगा। वैसे भी आज के समय में जब यूएस भारत को अपना अलाइड कंट्री बताता है, वहीं रशिया द्वारा इम्पोर्टेंट अलाई में भारत का नाम हमेशा सर्वोपरि नजर आता है। और इकहत्तर की बात कहें तो सोवियत के साथ पैक्ट इसलिए भी ज़रूरी हो गया था क्योंकि अगर पैक्ट नहीं होता तो जो अमेरिकी खेमा, अमेरिकी जो बेड़ा था वो हिंद महासागर में आ चुका था और ऐसे में जो युद्ध है उसकी व्यापकता को टालने के लिए अथवा अनफोर्सिन जो दूसरे इवेंट हो सकते थे उनसे बचने के लिए ऐसे पैक्ट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। और ये भारत की गुट निरपेक्षता की ही नीति थी कि उस समय हमारी नीति थी कि हम यूएसएसआर की तरफ अपना झुकाव दिखा सकें। और अब आगे बात आर्टिकल में ये भी कही जा रही है, जिस तरीके से जब बात आएगी पोल की अथवा जब ध्रुव की बात आएगी और इसमें भारत की जब बात होती है तो भारत किस तरीके से एक अलग ध्रुव नजर आता है, तो इसमें तर्क दिया जा रहा है। पहले तर्क की बात कही जा रही है कि जब दक्षिण एशिया में बात कही जाए तो भारत स्वतः ही सबसे प्रमुख देश बनकर सामने नजर आता है, चाहे वो सांस्कृतिक तौर पर देख लिया जाए, जनसंख्या के तौर पर देख लिया जाए, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में कद के तौर पर देख लिया जाए, हर तरीके से आर्थिक दृष्टि से भारत एक लीडर के तौर पर दिखता है साउथ एशिया में। इसके अलावा दूसरे तर्क के तौर पर यह भी दिया जा रहा है कि जब भी दुनिया भर के जो ग्लोबल पावर हैं उनकी दखलंदाजी जब होती है साउथ एशिया के पॉलिटिक्स में तो भारत खुले तौर पर उनको मना करता है, इंटरफियर करता है। तीसरी बात ये कही जा रही है कि जब बात आती है अंडर प्रिविलेज्ड नेशन की, उनकी आवाज बनने की, चाहे वो गुटनिरपेक्षता के तौर पर हो, चाहे वो विकासशील देशों की आवाज़ बढ़ाने की हो, अथवा ग्लोबल साउथ। ग्लोबल साउथ के एग्जाम्पल में भी, रिसेंट एग्जाम्पल में ये भी देखा जा सकता है जिस तरीके से अभी जी ट्वेंटी की मेज़बानी भारत के हाथ में है, और इसमें जयशंकर साहब का ये भी बयान काफ़ी ज़्यादा हाईलाइटेड होता है कि इस जी ट्वेंटी में भारत ग्लोबल साउथ की आवाज़ को और ज़्यादा मुखर बनाने वाला है। तो ऐसे में ये तर्क निश्चित तौर पर भारत को खुद में एक ध्रुव के तौर पर स्थापित करते हैं। और अब आर्टिकल में ये भी बात कही जा रही है कि जिस तरीके से आगे भारत की जब राजनीति की बात होती है तो भारत किसी भी कैंप में नहीं जाने वाला है, और ये शुरू से भारत की एक स्ट्रेटजी, एक लाइन ऑफ एक्शन बना हुआ है, उस भारत उसी के तहत काम कर रहा है। और ये रिसेंट जो स्टेटमेंट भारत की तरफ से आते हैं, जो ग्लोबली इंपॉर्टेंट इवेंट होते हैं, उनमें भी इसी बात को परिलक्षित होते हुए देखा जा सकता है। चाहे यूक्रेन पर वक्तव्य हो, इराक पर वक्तव्य हो, नाटो का जब सर्बिया में एक्शन होता है उस पर वक्तव्य हो, क्लाइमेट चेंज पर बात हो, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की बात हो, तो भारत ऐसी पोजीशन लेते हुए दिखता है जो खुद के हित को प्रभावित करती है, अथवा भारतीय हितों के अनुरूप भारत के वक्तव्य, भारत के पोजीशन, भारत के कमेंट अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य में देखने को मिलते हैं। और इसमें एक सेंस दिखता है एक यूनिक प्लेयर का, जब बात आएगी वैश्विक मंच की। और इसमें इस बात से भी समझना होगा कि भारत का जो ये बिहेवियर है एक्सटर्नल, वो इसी सेंस पर आधारित है। आगे आर्टिकल में ये बात कही जा रही है जिस तरीके से भारत हिंद प्रशांत क्षेत्र में काफ़ी इंपॉर्टेंट पावर बन चुका है, काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल इसका देखा जा सकता है, और भारत की आज के समय पे जो एबिलिटी है, चाहे वो वैश्विक सिक्योरिटी की बात हो, क्लाइमेट की बात हो, दूसरे जो चैलेंजेस है जिसका वैश्विक प्रभाव हो सकता है, सभी जगह भारत का रोल और ज़्यादा अहम होता जा रहा है। ऐसे में जो पश्चिमी शक्तियां हैं उनको समझना होगा कि भारत को एक पार्टनर के तौर पर देखें, एक भागीदार के तौर पर देखें, और न कि एक चीयर लीडर अथवा न कि एक अनुगामी जो उनके पीछे पीछे चले उसके तौर पर देखें। और अब भारत को आवश्यकता है जो पश्चिमी शक्तियां उनके द्वारा कि भारत को स्पॉटलाइट में लाएं, चाहे वो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल जैसे इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन हो अथवा दूसरे मुद्दे, वहां पर भारत के साथ विमर्श करके आगे बढ़ने की आवश्यकता, न कि भारत को डिक्टेट किया जाए। और ये प्रश्न ही खुद में गलत है कि जब पूछा जाता है भारत से कि whose side are you on, आप किसकी तरफ हैं, ये प्रश्न स्वयं में गलत है। बल्कि प्रश्न होना चाहिए कि व्हाट इज योर साइड, आप की तरफ क्या है, अर्थात भारत खुद में एक ध्रुव है और इस ध्रुव का क्या मंतव्य है, क्या साझेदारी है, क्या निष्कर्ष है, किस तरीके से ये ध्रुव सोचता है, किस तरीके से आगे बढ़ता है, विश्व राजनीति में इसका सम्मान होना चाहिए और इस बात को आगे बढ़ाना चाहिए। और ऐसे समय पर जब जी ट्वेंटी और एस सी ओ की चेयर भारत के हाथ में है 2022 में, तो निश्चित तौर पर अंतर्राष्ट्रीय तंत्र में भारत एक विशिष्ट ध्रुव के तौर पर नजर आता है। और ऐसे में जो भारत के साथ काम करना चाहते हैं वैश्विक मंच पे, उन्हें समझना होगा और साथ-साथ में जो इंडिया पोल है अथवा जो भारतीय ध्रुव है उसके साथ आगे बढ़ना होगा। आज के हिंदू के एडिटोरियल आर्टिकल में इतना ही। अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।